डियर स्टूडेंट्स, आज हम class 12th RBSE बोर्ड में आए हुए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस और फिल इन द ब्लैंक्स के बारे में यहाँ पे डिस्कशन करेंगे, उसका सॉल्यूशन करेंगे। और ये पेपर आज ही 24 मार्च 2024 को हुआ है। तो फर्स्ट क्वेश्चन है कि an example of a non albuminous seed is. तो आपके सामने चार ऑप्शन दिए हुए हैं। ए ऑप्शन है wheat, B maize, C pea या डी कैस्टर। तो इसका आंसर हो जाएगा सी पी। हमें मालूम है कि नॉन एल्बुमिनस सीड के अंदर जो एनसीईआरटी में बेसिकली जो एग्जाम्पल्स होते हैं उसे याद करने की भी एक ट्रिक होती है, पी बी जी यानी PUBG, pea, bean and groundnut, ये तीनों एग्जाम्पल्स नॉन एल्बुमिनस सीड के होते हैं। और आपके सामने ऑप्शन में दिया हुआ है पी, तो ये आंसर हो जाएगा साहब। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है choose the correct sequence of processes in human reproduction. First option ही क्या है, आओ देखते हैं। गैमेटोजेनेसिस, फिर उसके बाद में गैमीट फ्यूजन, थर्ड ऑप्शन थर्ड दिया हुआ है जाइगोट, और उसके बाद में एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट। यहाँ पे तो ए ऑप्शन ही सही जा रहा है। हमेशा डेवलपमेंट प्रोसेस के दौरान ह्यूमन रिप्रोडक्शन में पहला हमेशा क्या होता है, गैमीटोजेनेसिस। और गैमीटोजेनेसिस भी हमें मालूम है कि दो पार्ट में डिवाइड करते हैं इसे, स्पर्मेटोजेनेसिस और ऊजेनेसिस। और स्पर्मेटोजेनेसिस के द्वारा किसका फॉर्मेशन होता है, मेल गैमीट स्पर्म का, और ऊजेनेसिस के द्वारा ओवम का फॉर्मेशन होता है। जब स्पर्म एंड ओवम मिल जाते हैं तो उनका फ्यूजन, जिसे हम फर्टिलाइजेशन कहते हैं, वो होता है, जिसे क्या बोलेंगे, गैमीट फ्यूजन। गैमीट फ्यूजन के बाद यानी फर्टिलाइजेशन के बाद क्या बनता है, डिप्लॉइड जाइगोट का फॉर्मेशन होता है। और डिप्लॉइड जाइगोट से आगे जाकर के मल्टी सेलुलर एम्ब्रियो का फॉर्मेशन होता है। तो इस तरह से ये पूरा डेवलपमेंटल प्रोसेस के बारे में बताया जा रहा है, एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट की प्रोसेस के बारे में बताया जा रहा है। तो पहला क्या हो जाएगा, गैमीटोजेनेसिस, सेकेंड हो जाएगा गैमीट फ्यूजन यानी फर्टिलाइजेशन, और फर्टिलाइजेशन के बाद बनता है जाइगोट डिप्लॉइड, जो डिप्लॉइड होता है, और उसके बाद मल्टी सेलुलर एम्ब्रियोन का फॉर्मेशन होता है यानी एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट होगा। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में डिस्कशन करते हैं। Which of the following is sterilization process in females, यानी ये जो स्टरलाइजेशन प्रोसेस होती है फीमेल के अंदर उसे हम क्या कहते हैं। फर्स्ट ऑप्शन दिया हुआ आपके सामने ऊजेनेसिस, सेकंड है ट्यूबेक्टोमी, थर्ड है स्पर्मेटोजेनेसिस और फोर्थ दिया हुआ है वैसेक्टोमी। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा ट्यूबेक्टोमी।
आपको मालूम है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के अंदर दो ट्यूब्स यानी फेलोपियन ट्यूब पाई जाती है, वन पेयर, जिसे हम ओविडक्ट भी कहते हैं। इनको कट करके इनको टाइड अप कर दिया जाता है, जिससे आगे जाकर के फर्टिलाइजेशन होने के चांस कम हो जाते हैं, बंद हो जाते हैं। इसलिए फीमेल्स के अंदर स्टेरिलाइजेशन प्रोसेस को करने की सबसे बेस्ट मेथड कौन सी है साहब आपकी? ट्यूबेक्टोमी। अगर मेल का ये यहाँ पे सवाल पूछता तो आंसर हो जाता वेसेक्टोमी। और उसके अंदर किसकी कटिंग की जाती है साहब और किसको टाइट अप कर दिया जाता है? वास डिफरेंस को। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the unequivocal proof that DNA is genetic material came from the experiments of which scientist. आपके एनसीईआरटी में दिया हुआ है कि 1920 से ही डीएनए के बारे में पता करने का प्रयास चालू कर दिया गया था। सबसे पहले जो एक्सपेरिमेंट दिया हुआ है वो दिया हुआ है आपके साथ transforming principle which given by Frederick Griffith 1928। फिर इसके बाद में तीन साइंटिस्ट आए थे, एवेरी, मैक्लियोड एंड मैकार्टी, जिन्होंने biochemical characterization of transforming principle दिया था 1933-44 में। और सबसे लास्ट में जो आया था कि जेनेटिक मटेरियल is DNA, ये दिया गया था अल्फ्रेड हर्शे और मार्था चेस के द्वारा। तो आपका ऑप्शन यहाँ पे सही कौन सा हो जाएगा? Alfred Hershey and Martha Chase, option number जो है डी, ये सही आंसर होगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है कि which nitrogenous base pairs with guanine nitrogenous base in DNA. आप सभी को मालूम है कि डीएनए के अंदर प्यूरिन्स के सामने पिरामिडिन्स जुड़ते हैं, और अगर एडिनिन की बात करें तो एडिनिन के सामने डबल हाइड्रोजन बॉन्ड से थाइमिन जुड़ेगा। तो उसी तरीके से गुआनिन के सामने ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्ड से कौन जुड़ेगा साहब? साइटोसिन। और यही सवाल आपसे पूछा है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी ऑप्शन सही है, साइटोसिन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Darwin's finches is an example of. Darwin finches ये एग्जाम्पल है साहब एडेप्टिव रेडिएशन का। ये चैप्टर अपने इवोल्यूशन से आया है क्वेश्चन। एडेप्टिव रेडिएशन का बेस्ट एग्जाम्पल क्या है बेटा के? Darwin's finches. नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बैक्टीरियल डिजीज इज, इन चारों में से बैक्टीरियल डिजीज कौन सी है? पहला ही ऑप्शन ए ऑप्शन जो है वो हो जाएगा डिप्थीरिया, जो माइक्रोबैक्टीरियम डिप्थीरिया के द्वारा होता है, जो बैक्टीरिया है। मलेरिया तो साहब स्पोरोजोन से होता है, प्रोटोजोआ, और किससे होता है? प्लाज्मोडियम से। और अगर अमीबियासिस की बात करते तो एंट अमीबा हिस्टोलिटिका जो क्या है, एक एंट अमीबा हिस्टोलिटिका भी क्या है, प्रोटोजोअन है।
एस्केरियसिस की बात करें तो एस्केरिस से होगा, जो क्या है एस्के हेलमिन्थिस के अंदर आता था। तो यहाँ पे सीधा सीधा आंसर क्या हो जाएगा साहब, इसका आंसर हो जाएगा डिप्थीरिया। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है citric acid is produced by which of the following micro organism. Direct इसका आंसर हो जाएगा एस्परजिलस नाइजर। डी ऑप्शन हो जाएगा एस्परजिलस नाइजर, जिससे सिट्रिक एसिड प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट हो जाएगा साहब agarose gel is extracted from. Agarose gel जिसका यूज जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस में किया जाता है, इसको प्राप्त किया जाता है साहब। बी ऑप्शन सही हो जाएगा यहाँ पे सी वीड्स। सी वीड्स किसके अंदर आता है? रेड एल्गी में आता है साहब। किसमें आता है? रेड एल्गी। सी वीड से एगारोज जेल प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है golden rice developed by biotechnology is rich in. Golden rice किस चीज से रिच है? तो साहब यहाँ पे आंसर हो जाएगा विटामिन ए। ए ऑप्शन हो जाएगा vitamin A. Next question, correct set of processes which decreases the population density are. Population density अगर डिक्रीज हो रही है तो उसके लिए कौन जिम्मेदार है? तो यहाँ पे सीधा सीधा आंसर हो जाएगा mortality and emigration. Mortality and emigration यानी मृत्यु दर और उत्प्रवासन, यानी किसी पॉपुलेशन में से अगर कोई पार्ट अगर बाहर चला जाता है तो उसे क्या बोलते हैं? उत्प्रवासन यानी ई-माइग्रेशन, जिसमें क्या हो जाएगा? पॉपुलेशन डेंसिटी क्या हो जाएगी? कम हो जाएगी। या अगर उसी डेंसिटी में अगर कुछ लोग या कुछ पॉपुलेशन क्या हो जाती है साहब आपके मर जाती है, यानी मोर्टेलिटी प्राप्त हो जाती है उनको, तो साहब उससे भी क्या होगा? पॉपुलेशन डेंसिटी क्या होगी? डिक्रीज होगी। तो आंसर हो जाएगा मोर्टेलिटी एंड इमाइग्रेशन। अगर यही क्वेश्चन में अगर ये दिया होता है इंक्रीजेज, तो आंसर होता आपके साहब नेटिलिटी एंड इमाइग्रेशन। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में डिस्कशन करते हैं कि population interactions in which both the species get benefited. Both the species जब बेनिफिटेड होता है, ये दोनों को पॉजिटिव पॉजिटिव साइन है, दोनों को बेनिफिटेड है। जैसे अगर बात करें लाइकेन, एल्गी प्लस फंजाई का एक म्यूचुअलिज्म का बहुत ही बेस्ट एग्जांपल है। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा म्यूचुअलिज्म। क्या हो जाएगा? म्यूचुअलिज्म। मॉथ एंड यक्का को भी ले सकते हो आप एग्जांपल के रूप में। तो साहब यहाँ पे जब बोथ आर बेनिफिटेड है तो इसका क्या हो जाएगा option C mutualism. Next question पे आते हैं, an example of man made ecosystem. Natural ecosystem होता है और एक क्या होता है आर्टिफिशियल या मैन मेड इकोसिस्टम। तो मैन मेड इकोसिस्टम कौन सा हो जाएगा? ए ऑप्शन दिया हुआ आपके सामने डेजर्ट, बी दिया हुआ रिवर्स, सी दिया हुआ एस्चुरी और डी दिया हुआ एक्वेरियम। तो इसका सीधा सीधा आंसर क्या हो जाएगा? डी एक्वेरियम, जो फिश के लिए होता है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन है the natural interaction of food chain is called. जो नेचुरल इंटरेक्शन है फूड चेन का उसे हम क्या बोलते हैं? ए ऑप्शन हो जाएगा फूड वेब। क्या हो जाएगा साहब? Food web. Next question, when was the world summit on sustainable development held in Johannesburg South Africa? ये सब बायोडाइवर्सिटी वाले चैप्टर में से है। साउथ अफ्रीका के जोहान्सबर्ग में जो वर्ल्ड समिट हुआ, पृथ्वी सम्मेलन हुआ, विश्व शिखर सम्मेलन हुआ, वो कब हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा 2002, B option. Next question, example of a hot spot is, तो यहाँ पे डायरेक्ट आंसर हो जाएगा D option, Himalayas. Next question पे आ जाओ। अब आ जाएँगे सब आपके सामने fill in the blanks. Fill in the blanks के अंदर first fill in the blanks की बात करते हैं। The central cell after triple fusion becomes the, जो सेंट्रल सेल होती है वो ट्रिपल फ्यूजन के बाद त्रिसंलयन के पश्चात किसमें कन्वर्ट हो जाती है? तो साहब यहाँ पे आंसर हो जाएगा PEC, primary endosperm cell के अंदर कन्वर्ट हो जाती है, यानी प्राथमिक भ्रूणपोष कोशिका के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि dash help in collection of ovum after ovulation. Ovulation के बाद में सीधा इसको कलेक्शन करने का काम कौन करता है? तो साहब ये हो गया, जैसे मान लो ये ओवेरी है तो ओवेरी से डायरेक्ट ओविडक्ट का कौन सा पार्ट जुड़ा रहता है साहब? जो फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं, इसे हम क्या बोलते हैं? फिम्ब्री। तो फिम्ब्री हेल्प करता है किसको बेटा के? Collection of the ovum after ovulation. और फिर जब ओवम कहां पहुंचता है? एम्पुला में, तो एम्पुला पार्ट में क्या होता है साहब? ओविडक्ट के एम्पुला पार्ट में fertilization. Next question, to determine the genotype of a tall plant in F2 Mendel, in F2 Mendel cross the tall plant of F2 with a dwarf plant, this is called. ये सीधा एग्जांपल है, एक सीधी सी बात की दी किसके बारे में? टेस्ट क्रॉस। टेस्ट क्रॉस जिसे हिंदी में कहते हैं अपन परीक्षण संकरण के बारे में। किसके बारे में बोल रहा है ये? परीक्षण संकरण। किसके बारे में बोल रहा है? परीक्षण संकरण। परीक्षण संकरण में क्या होता है साहब? जो एफ वन जनरेशन होती है उसका क्रॉस जब किसके साथ कर दिया जाता है? पेरेंटल जनरेशन के साथ में, स्मॉल टी स्मॉल टी के साथ में कर दिया जाता है, तो हम उसे क्या बोलते हैं साहब? तो हमें नेक्स्ट जनरेशन के अंदर पता चल जाता है एफ वन जनरेशन का क्रॉस जब हम, अ, पेरेंटल जनरेशन के रिसेसिव कैरेक्टर के साथ करते हैं तो हमें जो नेक्स्ट जनरेशन यानी एफ टू जनरेशन के अंदर किसके जीनोटाइप के बारे में पता चल जाता है, उसके जीनोटाइप के बारे में पता चल जाता है कि क्या रेशियो है क्या नहीं है, है ना। वो टोल जो होता है वो हेटेरोजाइगस है या होमोजाइगस है। तो इसका आंसर हो जाएगा टेस्ट क्रॉस। क्या हो जाएगा सब आपके? टेस्ट क्रॉस या परीक्षण संकरण। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है साहब? डिलीशन और insertion of base pairs in DNA cause. जो डिलीशन यानी कि जुड़ना, सॉरी घटना, और इंसर्शन यानी कि ऐड होना, इसको हम क्या बोलते हैं कि भाई उसके फ्रेम में परिवर्तन आ गया तो इसे हम क्या बोलते हैं? Frame shift mutation. क्या बोलते हैं साहब? Frame shift mutation, frame shift उत्परिवर्तन, फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन इसका आंसर हो जाएगा, या फ्रेम शिफ्ट उत्परिवर्तन। नेक्स्ट है dash principle says that allele frequencies in a population are stable and is constant from generation to generation. इसका आंसर हो जाएगा हार्डी विनबर्ग प्रिंसिपल। क्या हो जाएगा? Hardy Weinberg principle, Hardy Weinberg principle हो जाएगा साहब, Hardy Weinberg principle. Next question है dash is a protozoan parasite which causes amoebiasis. तो इसका आंसर हो जाएगा एंट अमीबा हिस्टोलिटिका। क्या हो जाएगा साहब आपके? Entamoeba histolytica, Entamoeba histolytica, Entamoeba histolytica, ये हो जाएगा आंसर, जो एक प्रोटोजोन है जो अमीबियासिस डिजीज पैदा करता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The puffed up appearance of duff fermented by bacteria is CO2 is due to the production of dash gas. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा साहब आपके? CO2। Carbon dioxide gas निकलती है साहब। इसमें होता क्या है? एनएरोबिक रेस्पिरेशन, और एनएरोबिक रेस्पिरेशन में कौन सी गैस निकलेगी साहब आपके? CO2। Next, the cutting of DNA at specific sites becomes possible with the discovery of the dash enzyme called as a molecular scissor. कई बच्चों ने यहाँ पे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम लिखा होगा, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन में आपके क्या लिखा हुआ है? स्पेसिफिक साइट, और स्पेसिफिक साइट से काटने का काम कौन करता है? रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के भी दो टाइप होते हैं, रेस्ट्रिक्शन एक्सोन्यूक्लिएज और रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज। तो यहाँ पे आंसर हो जाएगा रेस्ट्रिक्शन, रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज, एंडोन्यूक्लिएज, या इसको हम क्या बोलते हैं? प्रतिबंधित एंडोन्यूक्लिएज एंजाइम। फर्स्ट जो रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज है उसका क्या एग्जांपल है साहब? फर्स्ट रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लिएज कौन सा है? हिंद सेकेंड। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The toxin is coded by a gene named, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, इसका नाम हो जाएगा आंसर क्राइजीन। क्या हो जाएगा साहब आपके? Cry gene. The toxin is coded by a gene जो अपन ने पढ़ा हुआ है बेसिलस थुरिंजिएंसिस वगैरह, इन सब के अंदर एग्जाम्पल आता है क्राइजिन, तो क्राइजिन इसका आंसर हो जाएगा साहब। Next question, introduction of the African catfish dash for aquaculture purposes in our rivers. किस अफ्रीकन कैटफिश को जो होता है हमारी नदियों में लेके आया गया था एक्वाकल्चर प्रोसेस के मत्स्य पालन के लिए, तो इसका आंसर हो जाएगा क्लेरियस गेरीपिनस। क्या हो जाएगा साहब? क्लेरियस गेरीपिनस, क्लेरियस गेरीपिनस। तो इस तरह से सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं और फिल इन the blanks भी कंप्लीट होते हैं। उम्मीद है कि आप सभी को ये जो क्वेश्चंस की जो सीरीज है पसंद आई होगी। तो आप मेरे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। थैंक्स।